Hello friends, I welcome you to our YouTube channel FYD Online. जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज ट्वेल्थ क्लास का RBSE English का पेपर हुआ था, तो उसी को आज हम इस वीडियो में सॉल्व करने वाले हैं। तो मैं आपका कीमती समय ज़रा न लेते हुए पेपर सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन था आपके कि पैराग्राफ को ध्यानपूर्वक पढ़िए और निम्नलिखित सब क्वेश्चंस के यानी कि प्रश्नों के जवाब दीजिए। तो पहला क्वेश्चन था आपके कि what size was the trench, trench की साइज क्या थी? साइज थी ट्रेंच की, पहला क्वेश्चन था ना आपके, तो ten feet long, ten feet long and two और थ्री फीट वाइड, यानी कि दस फीट तो लंबी थी, यानी कि दस फीट लंबाई और दो या तीन फीट चौड़ाई थी। Second question, what is the, what did the elderly person do before walking over the red hot coals, यानी कि जो भभकते धधकते हुए कोयले थे उन पर चलने से पहले जो व्यक्ति था वो क्या करता था? वो करता था एल्डरली जेंटलमैन। यहाँ पे देखिए आप, लाइन है आपके सिक्स, सिक्स नंबर की लाइन में, elderly gentleman then stood at one end of the trench, यानी कि एक खाई थी ना उसके एक तरफ खड़ा हो जाता था, यानी कि वन एंड, यानी कि एक सिरे पर, एक किनारे पर खड़ा होता था। ऑफ द ट्रेंच स्प्लैश्ड, यानी कि छिड़कना, स्प्लैश क्या होता है? छिड़कना। क्या छिड़कता था? पानी छिड़कता था। From a near by bucket, यानी कि अपने पास में रखी हुई बाल्टी से, ओवर his bare feet, यानी कि बेयर एंड नंगे पैरों पर वो क्या छिड़कता था? पानी छिड़कता था। ठीक है, यहाँ पे आपको सेकंड क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। और थर्ड क्वेश्चन देखिए, what harm was caused to the elderly gentleman by this action, यानी कि ये जो वो करता था ना, ये काम करता था, यानी कि ये जो एक्शन वो करता था उसके लिए उससे इस व्यक्ति को क्या हानि पहुंचती थी। तो इसमें दे रखा है कि there was no blist, no most blisters at his feets, यानी कि लाइन है आपके इसमें दे रखा है, हाँ, there was not so much as a blister anywhere to be seen, यानी कि वहाँ पर कोई भी ज़्यादा, अ, बाहर यानी कि गहरे पपोले नहीं देखे जा सकते थे उसके पैरों पर। ठीक है, चौथा क्वेश्चन है, when did the narrator recognise the man, यानी कि जो व्यक्ति था, नरेटर यानी लेखक था, यानी कि ये अभी कत, जो इसका बोल रहा है ना, कि इस कथन को बोल रहा है वो, अ, था जो उसको when some, uh, when did the narrator recognise the man, यानी कि उसकी व्यक्ति की पहचान कब की, कब की थी उसने पहचान की, when somebody pushed him, जब उसको किसी ने पीछे से धक्का दे दिया था, जिसको देखने के लिए उसने जब उसको आमंत्रित किया था देखने के लिए, तो उसने किसी ने पीछे से धक्का दे दिया। आई, यहाँ पे दे रखा है, I had pushed, pushed forward through the crowd to the, to get a closer look, uh, at this amazing character's feet, यानी कि इस व्यक्ति के, आ, रिकॉग्नाइज करने के लिए उसने, uh, किसी, किसी ने पीछे से धक्का दे दिया था। और फिफ्थ क्वेश्चन है, what did the crowd do to do amuse the man, यानी कि उस व्यक्ति को प्रशंसित करने के लिए या फिर उसको उत्साह बढ़ाने के लिए लोगों ने क्या किया था, उसकी प्रशंसा की थी, यानी कि दे रखा है यहाँ पे कि उसकी क्या की थी, प्रशंसा की थी। यहाँ पे दे रखा है listen to the comments of the admiring crowd gathered around him, यानी कि उसके चारों तरफ जो नरेटर था उसके चारों तरफ वो भीड़ जमा हो चुकी थी, ठीक है। सिक्स क्वेश्चन है who was heading the troop, heading का ट्रूप जो हेड कर, यानी कि ट्रूप यानी समूह, ट्रूप क्या, ट्रूप का मतलब क्या होता है, समूह होता है, ट्रूप, ट्रूप यानी दल, यानी कि दल या मंडली को हेडिंग कौन कर रहा था, यानी कि ये करता है ना कि नेतृत्व कौन कर रहा था, उसका नेतृत्व कर रहा था एक भारतीय व्यक्ति था जो किसके साथ में था, with the professor and his troop, यानी कि प्रोफेसर और उसके दल की क्या कर रहा था, लीड कर रहा था, दल को लीड कर रहा था, ठीक है। उसके बाद चलते हैं, find out the word from the passage which means, यानी कि इसमें से पैसेज में से ये शब्द छांटिए जिनका मतलब ये होता है, ये जो वर्ड दिए रखे हैं। तो सेवन्थ क्वेश्चन है not very deep, not very deep, seventh है not very deep, very deep यानी कि ज़्यादा गहरा नहीं। इसका मतलब क्या हुआ, not very deep का मतलब कि ज़्यादा गहरा नहीं। तो इसको क्या बोलेंगे, पैसेज के अकॉर्डिंग यहाँ पे दे रखा है कि but spend the entire time digging a swallow shallow, तो इसको सेलो क्या, सेलो को क्या बोलते हैं, यानी कि कम गहरा यानी उथला। तो इसका क्या होगा, S H A double L O W, shallow, shallow यानी उथला हुआ, यानी कि कम गहरा, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, not very deep का मतलब उथला हुआ। तो इसको क्या बोलेंगे वन वर्ड में, सेलो बोलेंगे। क्या बोलेंगे, सेलो, जो आपके पैसेज में दे रखा है। और एट्थ है आपके, एट नंबर का क्वेश्चन है सीन, यानी कि सीन यानी दृश्य, दृश्य को क्या बोलते हैं, यानी कि इसका क्या ढूंढना है हमें, सिनोनिम ढूंढना है, यानी कि समानार्थक शब्द ढूंढना है। S C E N E, scene का क्या ढूंढना है हमें, समानार्थक शब्द ढूंढना है। तो क्या था इसका सम-, समानार्थक शब्द, स्पेक्टाकल, यानी कि यहाँ पे दे रखा है आपके पैसेज की आपके थ्री और three six eighth, eighth line में दे रखा है आपके स्पेक्टाकल, क्या दे रखा है इसका समानार्थक शब्द स्पेक्टाकल, स्पेक्टाकल, स्पेक्टाकल का मतलब है दृश्य या तमाशा, दृश्य या तमाशा। स्पेक्टाकल का मतलब क्या होता है, दृश्य या तमाशा। सीन का मतलब ही दृश्य होता है। तो इसमें क्या ढूंढना था, सिनोनिम ढूंढना था। उसके बाद है नाइन्थ क्वेश्चन है आपके अपोजिट ऑफ फ्लुएंट, यानी कि फ्लुएंट का मतलब होता है तीव्र गति से, यानी कि तीव्र गति से। तो इसका अपोजिट ढूंढना था हमें, तो इसका अपोजिट होगा आपके किसका, फ्लुएंट का। फ्लुएंट का अपोजिट आपके क्या होगा, हेल्टिंग। क्या होगा, हेल्टिंग। हेल्टिंग का मतलब क्या होता है, कम तीव्र यानी कि मंद, मंद रूप से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं हम दूसरे पैसेज की तरफ। इसमें भी वही केयरफुली इसको स्टडी करना था आपको, रीड करना था और उसके बाद में इसके करेक्ट आंसर ढूंढ के यहाँ पे लिखने थे। तो इसका नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, दूसरा क्वेश्चन का।
इसमें दे रखा है inspector Robinson had been completely in the dark, यानी कि inspector Robinson completely in the dark यानी कि बिल्कुल अंधेरे में थे। द अंडरलाइन फ्रेज मीन्स, इसका मतलब क्या होता है? इन द डार्क यानी कि आप जब भी कंफ्यूज होते हैं, क्या होते हैं? कंफ्यूज होते हैं तो आप इन द डार्क यानी कि अंधेरे में चले जाते हैं ना, आप कंफ्यूजन हो जाते हैं कि ना तो इधर का कर सकते हैं ना इधर का कोई काम कर सकते हैं, तो कंफ्यूजन यानी कि आप असमंजस की स्थिति में आ जाते हैं, तो डार्क अंधेरे में चले जाना उसका होता है। तो इन द डार्क का मतलब क्या होता है? सेकंड क्वेश्चन का आपके पहला क्वेश्चन है, ठीक है, इन द डार्क ये दे रखा है। अरे अंडरलाइन ये, ये दे रखा है ना, पूरा क्वेश्चन लिखने की जरूरत नहीं, अंडरलाइन क्या कर रखा है? इन द डार्क लिख रखा है, तो इन द डार्क को क्या बोलेंगे? कंफ्यूजन, ठीक है, क्या बोलेंगे? कंफ्यूजन। नेक्स्ट है आपके सेकंड क्वेश्चन। सेकंड में the robbed man was found unconscious in, कहाँ पे मिला था वो व्यक्ति? यानी कि अनकॉन्शियस, अनकॉन्शियस का मतलब होता है बेहोश और कॉन्शियस का मतलब होश में होना। तो अनकॉन्शियस का मतलब होता है बेहोश होना, तो बेहोशी में कहाँ मिला था वो? आंसर है कार पार्क में। आंसर कार पार्क की जो जगह थी ना वहां पे मिला था। ओके, उसके बाद देखिए तीसरा क्वेश्चन है, the police gave the description to the, किसको डिस्क्रिप्शन दिया था उसने? न्यूज़पेपर को दिया था। किसको दिया था? न्यूज़पेपर को दिया था। न्यूज़ पेपर्स किसका दिया था? द मैन का दिया था, व्यक्ति का दिया था, ठीक है। नेक्स्ट है आपके फोर्थ में क्या दे रखा है कि the restaurant owner found the wanted man, यानी कि जो वांटेड व्यक्ति था उसको कहाँ पे पाया किसने? जो ओनर था ना, ओनर का मतलब मालिक होता है, मालिक ने उसको जो वांटेड मैन था उसको कहाँ पे, कहाँ पे मिला था? The dining table of his restaurant, the dining table of his restaurant, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। उसके बाद में इंस्पेक्टर रॉबिन्सन, फिफ्थ क्वेश्चन क्या था? Inspector Robinson entered the restaurant through, कहाँ से एंटर किया था उसने? उसने किया था द किचन से। एक व्यक्ति और था ना उसके साथ में, द किचन, कहाँ से किया था उसने एंट्री? किचन से किया था। सिक्स सिक्स क्वेश्चन है आपके, inspector arrested the wanted man, कहाँ से अरेस्ट किया था? Into the street, into the street. Okay, ये आपके दूसरा क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। उसके बाद में देखते हैं तीसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन में आपके सेक्शन बी में दे रखा था, उसमें आपको नोटिस लिखना था। फोर्थ में लिखना था आपको you wanted the hospital your locality, the conditions there was miserable, write a report. इसमें क्या लिखनी थी आपको? चौथे में रिपोर्ट लिखनी थी और फिफ्थ में, फिफ्थ में लिखना था राइट अ बिजनेस लेटर, यानी कि फॉर्मल लेटर आपको इसमें फिफ्थ क्वेश्चन में लिखना था। यह आपने कर लिया होगा।
ठीक है। उसके बाद में सिक्स क्वेश्चन देखते हैं सेक्शन सी में। सेक्शन सी वाला आ जाता है अपने ग्रामर का, ग्रामर का पोर्शन आ जाता है, ठीक है। ग्रामर के पोर्शन में पहला क्वेश्चन है सिक्स का, Vipin sold the painting, Vipin sold the painting, Vipin sold the painting, he painted it overnight, ठीक है। अब इसको किससे जोड़ना था मैं, क्वेश्चन दे रखा है कि join the following sentences using the connectives and bracket given in brackets, यानी कि जो ब्रैकेट में क्वेश्चन दे रखा है उस, अ, शब्द दे रखा है उससे इसको जोड़िए, कंबाइन कीजिए, कनेक्ट कीजिए। तो ठीक है, इसमें दे रखा था यहाँ पे क्या जुड़ जाएगा इसमें, पेंटिंग के बाद में विच, विच डायरेक्ट आंसर लिख दिया मैंने यहाँ का सिक्स का पहला, ठीक है। Which painted, which he painted overnight, which he painted overnight, okay, इसका आंसर हो जाएगा। इसमें सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में आपके she put off the lights, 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 the children had slept, the children had slept, यही था। इसमें दे रखा है आपके व्हेन दे रखा है, तो व्हेन कहाँ पे जोड़ दोगे आप, when she put off the lights the children had slept, यानी कि जब उसने लाइट बंद की तो, यानी कि जो लाइट बंद की थी तो बच्चे सो चुके थे, चुके थे आएगा क्योंकि हैड they रखा है, ठीक है। उसके बाद सेवन्थ क्वेश्चन देखते हैं। सेवन्थ का पहला है आपके, सेवन्थ के पहले में क्या है, सुशील वाज पनिश्ड, सुशील को क्या किया गया, पनिश्ड, और इसमें कंपाउंड करना है, कंपाउंड सेंटेंस, इसको कंपाउंड करना है सेंटेंस को, तो कैसे करोगे, Sushil, S U, Sushil was punished and, किसे जोड़ोगे इसको, एंड, और सुशील वाज दोबारा दे रखा है, इसको काट कट कर देना, और इसके बाद क्या लिखना, फाइंड लिख देना, फाइंड। सुशील को क्या क्या किया गया, एक तो पनिश्ड यानी कि सजा दी गई, और फाइंड यानी कि चार्ज लिया गया उससे। The earth is round, second क्या था, द अर्थ इज राउंड, इसको कैसे करेंगे, तो इसको करेंगे जो पीछे क्वेश्चन दे रखा है एवरीवन नोज, तो इसको आगे ले आएँगे, एवरीवन नोज, एवरीवन नोज यानी कि प्रत्येक व्यक्ति जानता है, क्या जानता है, दैट, किसे जोड़ेंगे इसको, दैट से, that the earth is round, प्रत्येक व्यक्ति जानता है ना, द अर्थ इज राउंड, ठीक है। एट्थ क्वेश्चन है आपके, क्या है एट क्वेश्चन कि fill in the blanks by choosing words given in the bracket. क्या करना है इसमें कि फिल इन द ब्लैंक्स यानी कि जो रिक्त स्थान है उसको भरना है किससे, जो पीछे शब्द दे रखे हैं। तो rich tributes are paid, rich tributes are paid, paid blanket the great man. अगर आपने पढ़ा होगा तो इसमें दे रखा है, पेड दे रखा है ना, तो पेड के बाद में से क्या आता है, टू आता है। क्या आता है, टू। तो इसमें क्या आंसर आ जाएगा, टू आ जाएगा। एट्थ का पहला था ना ये, एट क्वेश्चन का पहला आंसर, ठीक है। सेकंड है the feminine world has created a huge revolution, the space दे रखा है उसके बारे में द फैशन एरेना, यानी कि इसमें आएगा इन आएगा, क्या आएगा इसमें, the feminine, the feminine world, the feminine world has created, has created a huge revolution, revolution इस पे दे रखा है द फैशन एरेना, ओके। इसमें आएगा आपके इन आएगा, the feminine world has created a huge revolution in the fashion arena, ठीक है। उसके बाद में फ्रेजल वर्ब देखिए, इसमें Priyanka opted the for mathematics group, Priyanka opted the mathematics group C, इसमें आएगा गेट्स अलोंग आएगा, इसमें क्या आएगा, गेट्स अलोंग आएगा। फ्रेजल वर्ब में क्या आएगा, फ्रेजल वर्ब्स, फ्रेजल वर्ब में आएगा आपके, पहले में आएगा गेट्स अलोंग, ओके। दूसरे में आएगा, यानी कि इसी का दे रखा है फिल इन द ब्लैंक्स वाला, इसी का तीसरा दे रखा है, तो तीसरे में क्या आएगा, गेट्स अलोंग आएगा, और फोर्थ में आएगा आपके I must put out. देखिए पुट आउट का मतलब होता है क्या होता है, पुट आउट का मतलब बुझाना होता है। और यहाँ पे क्या करना है, I must यानी कि मुझे, अ, पड़ी यानी आवश्यकता पड़ी किसकी, my visit till next week, यानी कि मेरे जो, अ, विजिट था यानी कि मेरा जो टूर था उसको मैंने पुट, पुट ऑफ किया। क्या किया, पुट ऑफ किया। क्या किया, पुट ऑफ कर दिया। ठीक है, इसके बाद में आपके किताब का पोर्शन आ जाता है सेक्शन डी में, इसको आप स्वयं कर लीजिएगा। इसका मैं, अ, सेक्शन डी वाला नाइन्थ क्वेश्चन का जो ग्रामर वाला पोर्शन ये करा देता हूँ। What is the opposite of in exhale, यानी कि एक्सहेल का अपोजिट क्या होगा, एक्सहेल, और इसका होगा इनहेल। एक्सहेल का मतलब है बाहर छोड़ना और इनहेल का मतलब होता है अंदर खींचना, यानी कि श्वास लेते हैं ना तो एक्सहेल करते हैं हम। एक्सहेल का मतलब बाहर छोड़ना होता है, इनहेल का मतलब अंदर खींचना होता है। और इसमें one word for sudden uncontrol controllable fear is, यानी कि जो अनकंट्रोलेबल फियर है होता है उसको क्या कहते हैं, यानी कि जिसको हम कंट्रोल नहीं कर सकते ऐसा भय होता है उसको क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं पैनिक। क्या बोलते हैं, पैनिक। कई इसमें कई लोग इसमें क्या करके आएंगे, टेरर करके आएंगे, वो टेरर नहीं आएगा, इसमें क्या आएगा, पैनिक आएगा। तो ये आपके पेपर सोल्व हो जाता है। इसमें ग्रामर, ग्रामर का पोर्शन मैंने बता दिया है और आपकी किताब का पोर्शन आप खुद अपने मन से कीजिएगा, आपने पढ़ रखी है क्योंकि किताब, ठीक है। तो मैंने इसमें ग्रामर का पोर्शन अच्छे से करा दिए हैं। हमारी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.